अक्ष्रा सिंग के लिए खेसारी लाल सबसे बड़ा चैलेंज बनकर उभर रहे हैं अब तक तो पवन सिंग उनके रास्ते का रोडा बने हुए थे लेकिन अब पवन सिंग की उन्हें इतनी चिंता नहीं होनी चाहिए क्योंकि पवन सिंग अब उनके लिए इतना बड़ा चैलेंज नहीं रहे गए हैं जितना बड़ा चैलेंज खेसारी लाल यादों उन्हें दे रहे हैं जिसके वजे से अक्षरा सिंग के लिए यहां थोड़ी मुसीबत बढ़ सकती है अक्षरा सिंग इन दिनों भोचपुरी इंडस्ट्री में एक अलग मुकाम बना चुकी है वो अपने दम पर खड़ी है या यू कहले कि अक्षरा सिंग की जो सकेंड इनिंग है यो उनकी इनिंग है अब यहां अक्षरा सिंग को कई ऐसे चैलेंज का सामना करना पड़ेगा और उनसे जीतनी पड़ेगी कल को खेसारी लाल यादो उनके हर दिल अजीज हुआ करते थे लेकिन अब खेसारी लाल यादो की प्रियोर्टी कुछ और है प्रियोर्टी में काजल रागवानी भी है और काजल रागवानी भी अपने सावन के अलबमों को लेकर आएंगी जी हाँ पिछले साल काजल रागवानी ने नौरात्री में माता कर गीत का एल्बम लेकर आया था जो लोगों को काफी पसंद आया था और अब तैयारी हो रही है कि सावन के गीतों खोलाने की और जिसके वजे से अब अक्षरा सिंग की मुसीवते इस वक्त बढ़ सकती हैं क्योंकि लोग जादा से जादा पवन सिंग, खेसारी लाल यादव या फिर रितेस पांडे के गाने सुनते थे और अब अक्षरा सिंग ट्रेंडिंग है अक्षरा सिंग की भी गाने लोग धडले से सुनते हैं पसंद करते हैं और उसके व्यूस भी अच्छे खासे आते हैं अच्छा तो तब होता जब पवन से लडाई के बाद अक्षरा सिंग खेसारी के पास गई और खेसारी के साथ फिल्मों के साथ साथ एल्बमों में भी गाती तो ये उनके लिए हमेशा से एक फायदे का सौधा रहता क्योंकि उनकी ओडियंस तो उनके पास थी ही प्लस खेसार की भी फैन फॉलोईंग उन्हें सपोर्ट करती लेकिन अब ये कॉम्पोटीशन बहुत बढ़ता जा रहा है भले ही ये लोगों को न लगे लेकिन आप अगर गौर से देखेंगे तो अक्षरा सिंग के लिए ये चैलेंज सबसे बड़ा चैलेंज होगा और अगर इस बार जीत जाती है यानि कि वो पवन और खेसारी से भारी पड़ती है अपनी सावन के गीतों को लेकर तो समझ जाईएगा कि अक्षरा सिंग को रोग पाना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन है बोच पूरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के रहे हमें सिस्प्राइब करना बिल्फिन नहीं हुए